Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी का अच्छे होंगे। आज हम लोग क्लास नाइन के लिए और क्लास टेन के लिए इक्वली इम्पोर्टेंट एक लेटर का प्रैक्टिस करने वाले हैं। और ये जो लेटर है ये बेस्ड है आप लोगों का एग्जामिनेशन स्टाइल पर। एग्जामिनेशन में आप लोगों को जिस प्रकार से लेटर पूछा जाता है, देखिएगा आजकल तो, अ, क्या बोलते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ रहे हैं, एमसीक्यूज आ रहे हैं, तो उसी के आधार पर इसका हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। <clears throat> ये सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों हो जाएगा। सपोज आप लोगों को, अ, सब्जेक्टिव में आता है पूरा लिखने के लिए, अ, पूरा लाइन बाय लाइन, तो वैसे में भी ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। और साथ ही साथ यदि ये एमसीक्यूज़ में आता है तो उसमें भी मैं उसका भी आइडिया आप लोगों को इस लेटर के थ्रू दूँगा, ओके। और ये इस बार का आप लोगों का एग्जामिनेशन में ये सेम लेटर जो है वो पूछा भी गया था, ठीक है, <clears throat> फाइनल एग्जाम में, ओके। तो देखिएगा question is write a letter to your uncle, ठीक है। आपको आपके अंकल को लेटर लिखना है जिसमें thanking him for a nice birthday gift, ठीक है, जिसमें आपके अंकल को आपको थैंक्स गिविंग लेटर लिखना है। उन्होंने क्या किया, आपको बर्थडे में बहुत अच्छा गिफ्ट दिया जिसके चलते आप उन्हें थैंक्स लेटर लिख रहे हो, ठीक है। और ये आप लोगों का, क्योंकि अंकल को लिख रहे हो इसलिए ये क्या होगा आप लोगों का इनफॉर्मल लेटर, ठीक है। <clears throat> First of all you have to mention the address, ठीक है, Lalpur road Ranchi, then date, ठीक है। ये सब्जेक्टिव का हो गया, ऑब्जेक्टिव में कुछ भी इस प्रकार से मिसिंग रह सकता है। डियर अंकल, ठीक है। तो इस बार का जो एग्जामिनेशन में पूछा गया था वो देखिएगा, यहाँ जो आप लोगों को ये वर्ड मेंशन किया गया है डियर, ये वाला, ठीक है। तो इसके ऑप्शंस में क्या किया गया था, चेंजेस किया गया था, ठीक है। इस तरह से D double E R, D E A R, ठीक है, कुछ भी, अ, मतलब मीनिंग उस प्रकार से आप लोगों का, अ, निकल सकता है, जैसे डेयर हो गया, फिर डी आई ई आर इस प्रकार से हो गया, ठीक है। तो इन चारों ऑप्शंस में आप लोगों को एक सेलेक्ट करना था, ठीक है। यहाँ पर क्या था, स्पेस दे दिया था, ठीक है, fill in the blanks type का स्पेस दे दिया था और इन चार ऑप्शंस में से आप लोगों को राइट वन को सेलेक्ट करना था, ठीक है। तो राइट वन क्या हो जाएगा, डियर, ठीक है, हमने भर दिया है डियर अंकल, ओके। फिर क्या बोलते हो, I have no words to thank you for the wrist watch you have sent me on my birthday, ठीक है। आप बोल रहे हो कि मेरे पास कोई भी शब्द नहीं है, I have no words to thank you, ठीक है, कि मैं आपको धन्यवाद कैसे, किन शब्दों में आपका धन्यवाद करूँ, शुक्रिया अदा करूँ, किस लिए, for the wrist watch. Wrist watch मतलब कलाई घड़ी, हाथ में जो घड़ी पहनते हैं उसके लिए, ठीक है। You have sent me on my birthday, जो आपने भेजा मेरे बर्थडे पर, ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है।
नेक्स्ट हो गया when I received your parcel I got delighted. और जब मैंने आपका पार्सल यानी जो कुरियर के थ्रू या पोस्ट ऑफिस के थ्रू जो आया बॉक्स, उसको मैंने जब रिसीव किया, उस पार्सल को जब मैंने रिसीव किया तो मैं डिलाइटेड, डिलाइटेड मैंने होता है खुश, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों का नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो एमसीक्यूज़ में, ये तो सब्जेक्टिव का हो गया, सब्जेक्ट में इस प्रकार से लिखिएगा और एमसीक्यूज़ में यहाँ रिसीव्ड से पूछा गया था, ठीक है। रिसीव्ड का स्पेलिंग में चेंजेस था, ठीक है। सपोज जैसे ये करेक्ट वाला हो गया R E C E I V E T, ठीक है। एक में आप लोगों को क्या देगा आर ई सी आई, ठीक है, ई वी ई डी, ऐसा करके स्पेलिंग रहेगा, या फिर R E C E I V E R, या फिर आप लोगों का हो जाएगा R E C E I V E, ठीक है। इस प्रकार से चार ऑप्शंस रहेंगे, ठीक है। And you have to select the right one, okay. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, रिसीव्ड, ये वाला, ठीक है, जो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिएगा आप लोग। Received your parcel I got delighted, ठीक है। Come to the next page. On my birthday party, यहाँ से ध्यान दीजिएगा, यहाँ से जो है आप लोग का डिलाइटेड के बाद पैरा चेंज हो गया है। On my birthday party although I have got a number of gifts, gifts, ठीक है, और मेरे बर्थडे पर हालांकि मुझे बहुत सारे गिफ्ट मिले, काफ़ी गिफ्ट्स मिले, but yours is a touching gift, लेकिन आपका जो गिफ्ट था वो सबसे ज़्यादा एकदम हृदय को छू लेने वाला, टचिंग गिफ्ट, ठीक है, हृदय को छू लेने वाला था। यहाँ पर भी आपका देखिएगा थर्ड जो आपका था योर्स, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन था काफ़ी सारे बच्चों को। आपका ऑप्शन दिया हुआ था जैसे योर, योर्स, फिर हो गया आप लोगों का योर सेल्फ, फिर हो गया यू, ठीक है। तो हमें क्या करना था इसमें, योर्स को सेलेक्ट करना था, योर्स, ठीक है। यहाँ देखिएगा मेंशन किया हुआ yours is a touching gift, ठीक है। A few gave me pens, कुछ ने मुझे पेन गिफ्ट दिया। Some other a set of story books, कुछ लोगों ने मुझे स्टोरी बुक्स का सेट दिया, ठीक है, कहानियों की संग्रह वाली किताबें। Some other suit length, suit length क्या होता है, ड्रेस मटेरियल, ठीक है, जिसको कि आप लोग दर्जी के पास सिलवाते हो। एंड सो ऑन, उसी प्रकार से और भी बहुत सारे गिफ्ट्स वगैरह मिले। मतलब अब मान लो पचास आदमी पचास गिफ्ट दिया तो पचासों को लिखना तो पॉसिबल नहीं है, इसलिए and so on. I never undervalue their love, ठीक है, ऐसी बात नहीं है कि ये जो स्टोरी बुक्स मिला या पेन मिला या सूट लेंथ मिला वो मुझे पसंद नहीं आया या फिर वो अंडर वैल्यू है। अंडर वैल्यू माने क्या, उसको कम दर्जा देना, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। But I like your gift the most, लेकिन फिर भी मुझे आपका गिफ्ट, ठीक है, आपने जो घड़ी दी वो मुझे सबसे बेस्ट लगा, ठीक है।
I was badly in need of a watch, और मुझे जो है बहुत ही ज़्यादा इसकी ज़रूरत थी, बैडली, ठीक है। जनरली बैडली माने बुरा होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पूरी तरह से चाहना जिसको बोलते हैं, ठीक है, मुझे बहुत बुरी ज़रूरत थी, ठीक है, that means बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो आप लोगों का यहाँ से था, ठीक है, इस ऑफ को भरना था, ठीक है। ऑप्शंस में आप लोगों का क्या क्या था, ऑफ, फिर फॉर, फिर आप लोगों का विथ, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन क्या था, ऑन, ठीक है। तो इन चारों में से आप लोगों को सेलेक्ट करना था, तो राइट वन क्या होगा, ऑफ, जो यहाँ पर लिखा हुआ है ऑफ है वॉच, ठीक है। It is lovely, costly and useful, ये जो है बहुत ही सुंदर प्यारा है, साथ ही साथ कॉस्टली महँगा तो है ही, और यूजफुल उपयोगी भी है, ठीक है, मतलब सारी चीज़ें हैं, ठीक है, देखने में भी अच्छा है, अच्छी घड़ी है, और साथ ही साथ पैसे भी लगे हैं अच्छे खासे, और उपयोगी भी है, यूजफुल भी है। Then with the help of this watch, इस घड़ी के सहारे I shall be regular and punctual, मैं क्या हो जाऊंगा, रेगुलर और पंक्चुअल यानी नियमित, ठीक है, और पंक्चुअल एकदम समय का पाबंद, ट्यूशन जा रहा है, कोचिंग जा रहा है, स्कूल जा रहा है, या पढ़ाई स्टडी का टाइम है, जो भी हो अपना एक टाइम टेबल वो एकदम पंक्चुअली कर सकते हैं, ठीक है। My friends also like the watch, मेरे फ्रेंड्स भी इस घड़ी को बहुत ज़्यादा पसंद किए, ठीक है। I shall have it carefully and shall never part with it, और मैं जो हूँ इसका पूरा ध्यान रखूँगा, बहुत अच्छे से रखूँगा, और नेवर पार्ट यानी कभी भी इससे अलग नहीं होऊंगा, हमेशा इसको अपने साथ रखूँगा, ठीक है। Then with best regards yours affectionately, then mention your name PAWAN, ठीक है। और नेक्स्ट जो आप लोगों का क्वेश्चन पूछा था वो यहाँ से पूछा था अफेक्शनेटली से, ठीक है। ऑप्शन में क्या था, किसी में अफेक्शनेट करके छोड़ दिया गया था, किसी में क्या लिखा हुआ था आप लोगों का अफेक्शन या फिर एफिनिटी, ऐसे करके अलग-अलग ऑप्शंस दिए हुए थे, ठीक है, आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, अफेक्शनेटली इज करेक्ट, ठीक है। कई कई बार क्या करता है, यहीं से दूसरे लेटर में ये जो योर्स वाला है, ठीक है, यहाँ इस पर से पूछता है, ये जो हमने जैसे योर्स यहाँ पर लगाया था ये वाला, तो योर्स यहाँ यू रहेगा, योर्स रहेगा, ठीक है, माई अफेक्शनेटली रहेगा, ऐसे करके कुछ भी ऑप्शन दे सकता है, ठीक है। यहाँ से भी पूछता है। और योर्स का स्पेलिंग में भी ध्यान दीजिएगा, किसी किसी में क्या करता है, ऐसे योर्स ये लिख दिया, या फिर ऐसा योर्स लिखा रहेगा, ठीक है, या फिर यू लिखा रहेगा, कुछ भी ऐसा ऑप्शंस दे सकता है, ठीक है। तो आप लोग धोखा नहीं खाइएगा और जो जेन्युइन है उसी को सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं किन पांच क्वेश्चंस को पूछा गया था, कहाँ कहाँ से पूछ सकता है। एक हो गया ये डियर वाला, ठीक है, नंबर वन। Then यहाँ देखिएगा ये जो सेंट है, ठीक है, यहाँ से भी आप लोगों को पूछ सकता है, ठीक है। हालांकि इसमें नहीं पूछा गया था, लेकिन कई दूसरे लेटर्स में इससे भी पूछता है। सेंट स्पेलिंग अलग रहेगा, S E N D send लिखा रहेगा, ठीक है। ये फिर रिसीव्ड, ये थर्ड नंबर हो गया। नेक्स्ट हो गया on my birthday although I have got a number of gifts but yours, ठीक है, यहाँ से पूछा है। Then if you give me pen, some other story book, some other suit length and so on, I never undervalue their love, ठीक है। यहाँ पर भी आप लोगों को चेंज कर सकता है, जैसे लव है, हेट ऑप्शन देगा, हैप्पी ऑप्शन दे देगा, कुछ भी इस प्रकार से ऑप्शन दे सकता है, ठीक है। But I like your gift the most, ठीक है। Then यहाँ से भी बोल सकता है, वर्स्ट दे देगा, मतलब कुछ भी ऑप्शन में डाल सकता है और कहीं से भी डाल सकता है, ठीक है। I was badly in need of a watch, ठीक है, यहाँ से ऑफ से पूछा ही है। It is lovely, costly and useful, with the help of this watch I shall be regular, punctual, ठीक है। उसके बाद ये योर्स तो मैंने बता ही दिया, अफेक्शनेटली भी बता ही दिया, ठीक है, ऐसा करके। तो देखिएगा एक ही लेटर में आप लोगों को आठ दस जगह से ऑप्शंस दे दिए जा सकते हैं, ठीक है। हालांकि इस लेटर में आप लोगों को फाइव मार्क्स का था और पाँच पूछे गए थे, ठीक है। तो फिर भी आप लोग कन्फ्यूजन में नहीं रहिएगा। एक बार हम लोग फिर से सब्जेक्टिव के रूप में इसे दोहरा दे रहे हैं, ठीक है। आप लोगों को फॉर्मेट में भी ध्यान देना, इस प्रकार से एक लाइन में सीध में रखिएगा। देखिएगा जो ये लेटर है पूरा इस प्रकार से, Lalpur road Ranchi, six March two thousand twenty four. Dear uncle, I have no words to thank you for the wrist watch. मेरे पास शब्द नहीं है जो आपने मुझे घड़ी दी। You have sent me on my birthday, जो कि आपने मुझे बर्थडे पर दी। When I received your parcel I got delighted, मैं जब आपका पार्सल रिसीव किया मैं बड़ा खुश हुआ। On my birthday although I have got a number of gifts, हालांकि मेरे बर्थडे पर मैंने बहुत सारे गिफ्ट्स पाए, but yours is a touching gift, लेकिन आपका जो था वो सबसे प्यारा था, ठीक है। If you gave me pens, कुछ ने मुझे पेन दिया। Some other a set of story books, कुछ ने मुझे स्टोरी बुक्स के संग्रह दिए। Then some other suit length, कुछ ने सूट लेंथ दिया, एंड सो ऑन। इसी प्रकार से और भी काफ़ी सारे गिफ्ट मुझे मिले। I never undervalue their love, ठीक है। और ये सारे जो गिफ्ट्स थे, ऐसा नहीं कि कोई कम दाम का था या मुझे पसंद नहीं था, सारे कोई अच्छे थे, मैं किसी को अंडर वैल्यू नहीं कर रहा हूँ, लेकिन but like like your gift the most, लेकिन मुझे सबसे बढ़िया आपका गिफ्ट लगा। I was badly in need of a watch, मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इस समय घड़ी की। It is lovely, costly and useful, ये प्यारा भी है और पैसे वाला महंगा भी है और साथ ही उपयोगी भी है। With the help of this watch I shall be regular and punctual, और इस घड़ी की सहायता से मैं एकदम रेगुलर और पंक्चुअल हो जाऊँ हो जाऊँगा। My friends also like the watch, मेरे दोस्तों ने भी इस घड़ी को काफ़ी पसंद किया। I shall have it carefully and shall never part with it, मैं इस घड़ी का पूरा देखभाल रखूँगा, ध्यान से रखूँगा, अच्छे से रखूँगा और कभी इससे दूर नहीं होऊंगा। With best regards yours affectionately Pawan. Okay, सो लर्नर्स, आज का सेशन हम लोग यहीं पर कंप्लीट करते हैं। फ्यूचर में हम लोग इसी प्रकार से और भी डिस्कशन को लेकर आएंगे, ठीक है। नाइन और टेन क्लास के लिए आप लोग ज़रूर इस वीडियो को एंड तक देखिएगा अच्छे से और आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा। So learners, please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel. Thank you.